राधे राधे जी सभी को, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ सभी लोग बढ़िया होंगे। आज हम बना रहे हैं shahi paneer और इतना ज़्यादा ये टेस्टी बनने वाला है कि सभी पूछेंगे कैसे बनाया, और साथ में इतनी जल्दी ये रेसिपी बन जाएगी कि आपको पता ही नहीं चलेगा। इसके लिए मैंने यहाँ पर डेढ़ प्याज लिया है और उसे रफली चॉप कर लिया है। साथ में लिए दो टमाटर मीडियम साइज़ के, उन्हें भी चॉप कर लेंगे। और अब हम कढ़ाई में तेल ले लेंगे, तो थोड़ा सा तेल लिया है जितना कि हम तड़के के लिए लेते हैं। और इसमें हम डाल देंगे दो बड़ी इलायची, दो तेज़पत्ता और साथ में दो छोटी इलायची और एक टुकड़ा दालचीनी का और साथ में दो लौंग और तीन चार काली मिर्च के दाने हैं। इनमें से अगर आपके पास कोई मसाला नहीं है तो आप स्किप कर दीजिए, कोई बात नहीं, वैसे भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा अगर आप प्यार से बनाएंगे। तो मेरे पास आज यूजुअली थे तो मैंने डाल दिए, अदरवाइज़ मैं बहुत कम ये मसाले यूज़ करती हूँ। तो अभी हम यहाँ पर डाल देंगे दो चम्मच जीरा, और साबुत जीरा मैंने यहाँ पर डाला है, और इस थोड़ा सा चटकने देंगे। उसके बाद यहाँ पर जो हमने प्याज चॉप किया था उसे डाल देंगे और साथ में टमाटर भी डाल देंगे। इस तरीके से जब आप shahi paneer बनाते हैं ना तो इसका प्रोसेस जो है बहुत ज़्यादा कम हो जाता है और हमारी रेसिपी जो बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाती है। और टेस्ट तो इसका इतना अच्छा आता है कि मैं आपको बता नहीं सकती। आप ज़रूर एक बार ये रेसिपी ट्राई करना। तो देखिए यहाँ पर प्याज टमाटर मैंने डाल दिए हैं। हाँ, अगर आपके पास काजू हैं, छः सात पीस आप भिगोकर काजू डाल दीजिए और साथ में हरी मिर्ची भी आप डाल सकते हैं। तो हमारे घर में छोटे बच्चे हैं इसलिए हम मिर्ची कम ही यूज़ करते हैं। यहाँ पर मैंने डाल दिया है दो चम्मच नमक छोटे वाले और साथ में आधा चम्मच के करीब हल्दी डाली है। इससे जो है हमारे प्याज टमाटर जल्दी कुक हो जाएंगे। तो अभी हमने इसे लगभग दो मिनट के लिए देखिए कुक कर लिया है और टमाटर भी सॉफ्ट हो गए हैं। बस इतना ही हमें इन्हें पकाना है। टमाटर सॉफ्ट हो जाए और प्याज भी हल्का सा सॉफ्ट हो जाए, बस इतना ही इसे पकाएंगे। और ये अच्छे से कुक हो गए। अब हम इन्हें ठंडा होने के लिए रख देंगे। तब तक हम paneer की कटिंग कर लेते हैं। यहाँ पर मेरे पास ढाई सौ ग्राम के करीब paneer था, तो मैंने इसमें से एक टुकड़ा साइड में रख दिया है, बाद में यूज़ कर लेंगे। चार से पाँच लोगों के लिए मैं ये सब्ज़ी बना रही हूँ। तो अगर आप दो तीन लोगों के लिए बनाते हैं तो आप बड़े पीसेस भी कट कर सकते हैं, उस हिसाब से paneer की कटिंग करिए, बाकी आपकी इच्छा। तो मैं यहाँ पर मीडियम साइज़ में कट कर रही हूँ, ना ज़्यादा छोटे और ना ही ज़्यादा बड़े। तो ये चार पाँच लोगों के लिए इनफ है सब्ज़ी। तो इस तरीके से आप paneer कट कर लीजिए और ये खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो चलिए बाकी के paneer पीसेस भी मैं कट कर लेती हूँ। और यहाँ पर हमारा जो है प्याज टमाटर भी ठंडा हो चुका है। अब इसे मिक्सी जार में डाल देंगे और हमें इसे अच्छे तरीके से पीसना है, बिल्कुल स्मूथ पीसेंगे ताकि जो है कुछ भी मसाला हमारा वेस्ट ना जाए। और कढ़ाई में जो मसाला रह जाएगा उसमें थोड़ा सा मैंने पानी डाला है और इस तरीके से निकाल लेंगे। हमने मसाले को छानना नहीं है, बहुत मसाला वेस्ट हो जाता है छान के। स्मूथ इसकी ग्रेवी पीस कर ही तैयार करेंगे। तो आप इसे चेक कर सकते हैं, देखिए बिल्कुल स्मूथ हमारी जो है ग्रेवी तैयार हुई है। अगर आपको लगता है कि कोई पीस इसमें रह गया है तो आप इसे थोड़ी देर और पीसिए, और या फिर वो पीस अगर नहीं पीसा जा रहा है तो आप उसी मसाले को निकाल भी सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन ग्रेवी छान कर नहीं लेंगे, उसमें बहुत सी ग्रेवी वेस्ट हो जाती है। तो अभी हम कढ़ाई में तेल डालेंगे थोड़ा सा, मेरे से थोड़ा ज़्यादा इसमें तेल डल गया है, थोड़ा कम ही तेल रखिएगा। तेल को अच्छे से गर्म होने के बाद फ्लेम को बिल्कुल लो पे कर देंगे। फिर इसमें मसाले ऐड करेंगे, एक चम्मच जीरा और एक चम्मच धनिया पाउडर, हल्का सा नमक, हल्की सी हल्दी और डेढ़ चम्मच के करीब देगी मिर्च। नमक का खास ध्यान रखिएगा और साथ में मिर्ची का। तो चलिए अब हमने जो ग्रेवी तैयार की थी उसे इसमें डाल देंगे और इस ग्रेवी को अब हमने लगभग एक से दो मिनट के लिए हाई टू मीडियम फ्लेम पर ही कुक करना है, और ताकि जो है हमारी ग्रेवी जल्दी से तैयार हो जाए। और इसमें मिक्सी जार में हम पानी डालेंगे और इसे इसी में ऐड कर देंगे मसाले में। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा पानी अभी डाला है और इसे अब कुक होने देंगे दो मिनट के लिए। आप इसमें ढक्कन लगाइएगा क्योंकि इसके छींटे जो है काफ़ी बाहर को आते हैं। तो चलिए ये देखिए यहाँ पर दो मिनट हो चुके हैं और हमारी ग्रेवी अच्छे से कुक हो गई है। अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच के करीब कसूरी मेथी और साथ में एक चम्मच किचन किंग डाला है। आप चाहे तो shahi paneer मसाला या फिर कोई भी मसाला यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए मसाले को अच्छे से ग्रेवी में मिक्स कर लेंगे और उसके बाद यहाँ पर थोड़ी सी मैंने क्रीम डाली है, बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आपके पास क्रीम नहीं है तो आप यहाँ पर इसमें थोड़ा सा दूध भी डाल सकते हैं, बिल्कुल ऑप्शनल है ये चीज़ें। और यहाँ पर paneer मैंने डाल दिया है और साथ में थोड़ा सा इसमें गर्म पानी डाल दिया है। ग्रेवी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा जैसी भी आपको पसंद है वैसे रख सकते हैं। तो दो मिनट के लिए और इसे मैंने पका लिया है। तो ये देखिए यहाँ पर फाइनली हमारा जो है shahi paneer बनके तैयार हो चुका है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ज़्यादा जल्दी बन के तैयार हो गई थी सब्ज़ी। तो आप भी ज़रूर एक बार ये रेसिपी ट्राई करना और मुझे बताना कि कैसी बनी थी। लास्ट में हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कट किया हुआ हरा धनिया और थोड़ी सी क्रीम गार्निशिंग के लिए। तो ये देखिए बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग ये लग रहा था और उस खाने में तो उससे भी ज़्यादा कहीं टेस्टी। आई होप आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और कमेंट करके बताएँ कि आपको आज की रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।